अगर आप गुप्त रोग, मोटापा, कमजोडी, कब्ज, बलगम, दमा, हेयर फॉल, लीवर प्रॉब्लम, नसों की ब्लोकेज, पैरलाइसिस, इत्यादी किसी भी रोग से हैं परिशान, तो होप हरवल लीफ प्रोड़क्ट्स हैं आपके लिए बर्दान, आपके लिए अच्छी सेहत पाएं, अपना जीवन सफल बनाएं, दुनिया का सबसे बरा धन हमारा स्वास्त शरीर है, आप बिना दवाई, खाए, पिए, अपने शरीर को अपने आप घर वेटे ठीक करें, आईरवेद की पंच करमा विधी द्वारा, एवंग नावी द्वारा किये जान अपने वाला अतिप्राची नूप चार है, हमारे गलत खानपान, पेस्टिसाइड पॉलूशन की वज़ा से हमारे सरीर का रोग प्रतिरोधक चमता दिन प्रति दिन खराब ओड़ी है, इसे घर बैठे, बिना डॉक्टर के पास गए, बिना होस्पिटल गए, ठीक करने का अच्चू कुपाई हो फरवली प्रोड़क, रोगों के रोग थाम है, तु हमारे सरीर में कुद्रत ने वो सक्ति पहले से दे रखिये, जिसे हम इम्म्यूनिटी कहते हैं, जितनी होगी स्ट्रॉंग इम्म्यूनिटी, उतने जल्द स्वस्थ होंगे हम हमारा सरीर, इस सरीर का अंतरयामियंग है, नाभी हमारे सरीर का बहते रह Golf पल्सेश, यानि नाडियों का कैंधरविंदू है, नाभी को पता होता है, eve कहां है हमारे शरीर का कौन सा हिस्सा निस्क्रिय होने वाला है नाभी से ही हमारे शरीर की उत्पत्ति हुई है दो फिर गुप्त-रोग मोटापा कम जोडी कप्ज बल्गं दमा से क्यों हो रहे हैं परिशान अज Clock कि अभी क्यों नहीं ले आते ना भी सकती अम्रित स्रीमान इसे ना भी में मात्र दो दो बुन डालें छे मेने से बारों मेने तक और देखें इसका समतकार चिति जल पावक गगन समीरा पंच तत्त यह रचित शरीरा हवा जल अगनी आकास और मिट्टी से बनाओ हमारा सरीर इ कुछ और दोफर का कुछ और और शाम का कुछ और इसके अंसार सरीर में बदलाव नहीं आए तो समझो सरीर बीमार है अगर सर्दी में पसीना आए और गर्मी में पसीना नहीं आए ये भी संकेत है सरीर के बीमार होने के सरीर बीमार यानि तीन दो सुत्पन बात जनित पित मुँ के छाले जैसे रोग कप यानि बलकम दमा टीवी मोटापा इत्यादि संबंदित रोग बात पित कप जब तक रहेंगे सरीर में बैलेंस तब तक कोई बिमारी नहीं और इनको बैलेंस रखने का काम हमारे सरीर के एक ही अंग का है उसे नाभी और इसके उपचार के लिए हो फरवल लिपका नाभी सकती अम्रित कर ले आए आज ही तो देर किस बात की मत कीजे इंटजार और आज ही ले आए नाभी सकती अम्रित और सुख कीजे अपने नाभी का उपचार नाभी ही सबसे बरा बैद्य नाभी ही सबसे बरा डॉक्टर यह अंधरियामी यंग है तो गमजोरी कब्ज बलगम दमा से मत होने दिजी अपने सरीर को बेकार और हो फरवल लिप्स का बेहतरीन चमतकार आठ सो नो सो साल मुगलों ने किया हम पे राज हकीम ले आये और हमारी पंच कर्मविधी को समाप्त कर दिया सो डेर सो साल अंग्रेजों ने राज किया और अंग्रेजी डॉक्टर लाके पंच कर्मविधी पे चोट पहुंचाया और पंच कर्मविधी कहीं खोब सा गया था आपने अपने बुजर्गों को नाभी में सरसों का तेल डालके होटों की समस्चा ठीक करते तो देखा होगा आपने अपने पड़िवार के बच्चों के एबंग बुढ़े माबाप के लिए योज कीजिए और बनाइए स्वस्थ पड़िवार स्वस्थ भारक